नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। तो फिलहाल नीट मामले में तमाम लोगों की नज़र बिहार पर टिकी है, क्योंकि बिहार से नौ आरोपी जो हैं वो निकलकर सामने आए हैं। आर्थिक अपराध इकाई में कल दो आरोपी पहुंचे भी थे। अब ऐसे में इसके बाद जो खुलासे हुए हैं पूछताछ के आधार पर, उसको लेकर अगर बात की जाए तो कहा यह गया कि एक मंत्री जी का नाम सामने आया और वो मंत्री जी कौन थे, इसको लेकर के बिहार के डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा ने कई तरह के गंभीर आरोप tejashwi yadav पर लगाए। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और पथ निर्माण विभाग जिनके अंतर्गत आता था tejashwi yadav, उनके ऊपर कई कल, कल कई तरह के गंभीर आरोप लगे, लेकिन आज खुद विजय कुमार सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और बाकायदा प्रीतम कुमार जो कि tejashwi yadav के आप्त सचिव हैं, उनका नाम लिया और उनके नाम को लेकर के उन्होंने कहा कि जिस गेस्ट हाउस की बुकिंग हुई थी और जिस गेस्ट हाउस में कमरे की बुकिंग हुई थी उसके लिए खुद प्रीतम कुमार ने फ़ोन किया था और प्रीतम कुमार ने फ़ोन करके बाकायदा अधिकारी को ये आदेश दिया था कि कमरे बुक कर दिए जाए। इसको लेकर के विजय कुमार सिन्हा क्या कुछ कहते नजर आए हैं, आइए पहले आपको वो सुनाते हैं।
पथ निर्माण विभाग का एक विषय जो एनएचआई से जुड़ा हुआ मामला है, हमारा गेस्ट हाउस पथ निर्माण विभाग के पदाधिकारी उसको देखते हैं और उसी से जुड़ा हुआ विषय पर आप लोगों का कई विषय न्यूज़ चैनल पर चल रहा था। जब मेरे संज्ञान में आया तो हमने जानकारी प्राप्त किया अपने विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत जी, सेक्रेटरी संजीव जी के साथ सभी पदाधिकारियों की बैठक कर करके हमने जानकारी प्राप्त की कि एनएचआई के गेस्ट हाउस में जो लोग ठहरे थे वो कौन थे, किसके आदेश पर <clears throat> ठहरने का उन्हें अवसर मिला था। जो जानकारी आई है <clears throat> कि एक मई को tejashwi yadav के आप सचिव प्रीतम कुमार के मोबाइल नंबर seven four double eight zero six one eight one three से रात्रि नौ बजकर सात मिनट में पथ निर्माण विभाग में कार्यरत प्रदीप कुमार के मोबाइल नंबर चौरानवे तीस छियालीस निन्यानवे चौबीस पर NHAI गेस्ट हाउस में सिकंदर कुमार जादवेंदु के लिए कमरे की बुकिंग कराने के लिए फ़ोन आया था। उस दिन प्रदीप कुमार इस पर कोई संज्ञान नहीं लिया। फिर 4 मई को सुबह आठ बज के उनचास मिनट में प्रीतम कुमार के मोबाइल नंबर सात चार
चार मई को
ए अट्ठासी जी
चार मई को कितने बजे?
चार मई को सुबह आठ उनचास बजे प्रीतम कुमार के मोबाइल नंबर seven four double eight zero six one eight one three वही नंबर से प्रदीप कुमार के मोबाइल पर कॉल कर सिकंदर कुमार जादवेंदु के लिए कमरे के बुकिंग के लिए स्मारित किया गया।
तो सुना आपने किस तरीके से tejashwi yadav और उनके आप्त सचिव को घेरते हुए नजर आए हैं विजय कुमार सिन्हा। उन्होंने कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं और पूरी तरीके से इस पूरे नीट मामले में इन्वॉल्वमेंट जो है वो tejashwi yadav और उनके पीए की बताई है। दरअसल 24 लाख स्टूडेंट्स जिन्होंने नीट की परीक्षा दी थी, कठिन परीक्षाओं में से एक नीट की परीक्षा मानी जाती है और उसमें गड़बड़ियों की बात जो है वो सामने आई थी। अगर बात कर ली जाए नीट की तो ऐसे में पंद्रह बच्चों की जिन्हें ग्रेस मार्किंग मिली थी उनकी री एग्जामिनेशन की भी बात हुई थी, लेकिन ये कहा गया कि बड़े पैमाने पर गड़बड़ियां की गई और इसको लेकर के जांच चल रही है। आर्थिक अपराध इकाई में दो आरोपियों से पूछताछ की गई है, जिसके आधार पर ये सामने आया है कि जो नाम दिए गए थे, जो गेस्ट हाउस में बुकिंग कराई गई थी, वो बुकिंग कराने वाला कोई और नहीं बल्कि tejashwi yadav के आप्त सचिव प्रीतम कुमार हैं। darsh news में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। कैमरा पर्सन ऋतिक के साथ मैं दक्षा प्रिया, darsh news, पटना।